हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम फिरोज है। दोस्तों आज हम जानने वाले हैं Vizylac gg Sachet के बारे में। दोस्तों जो Vizylac Sachet है वो छोटे बच्चों में यूज किया जाता है। तो जो Vizylac है आपको कैप्सूल फॉर्म में भी मिलेगा, सैचेट फॉर्म में भी मिलेगा और अब ड्रॉप फॉर्म में भी मिलता है। तो जो कैप्सूल होता है वो बड़ों के लिए होता है, जो एडल्ट होते हैं अबव 18 ईयर, 18 साल से जो बड़े होते हैं उनके लिए कैप्सूल होता है। जो जीजी होता है वो जो जीजी है वो आपको 6 साल से अबव जो है उनके लिए है। जो ड्रॉप फॉर्म है वो एकदम छोटे बच्चों के लिए है, लाइक 6 महीना, 1 साल, 2 साल उनके लिए है। उसके अबव आप सैचेट दे सकते हैं। तो आज जो मैं रिव्यू कर रहा हूँ वो सैचेट का कर रहा हूँ। आगे किसी और वीडियो में मैं टैबलेट, कैप्सूल का या ड्रॉप का भी करूँगा। तो दोस्तों आज हम समझेंगे Vizylac GG के बारे में, जो कि एक प्रोबायोटिक है। आगे मैं बताने वाला हूँ इसके फायदे के बारे में, इसके यूजेस के बारे में, इसको पिलाने से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसका डोज कैसे लेना है, कितने दिन तक लेना है, सेफ है कि नहीं है, क्या कंपोजिशन डाला गया है, कितने रुपए का आएगा और कहां पर मिलेगा। आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं, आप वीडियो को लास्ट तक देखें। दोस्तों बात करें Vizylac gg Sachet के बारे में तो इसको टोरेंट नामक कंपनी द्वारा बनाया जाता है। टोरेंट एक बहुत ही बढ़िया और बड़ी कंपनी है, उसके द्वारा बनाया जाता है, जो कि सैचेट फॉर्म में आता है। जो एक सैचेट है आपको मैं स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ। ये जो सैचेट है ये 0.75 ग्राम का होता है और इसकी एक सैचेट की प्राइस आपको 57 रुपीस है, 57 रुपया है एक सैचेट का। और एक बॉक्स आता है, एक बॉक्स में 10 सैचेट रहते हैं और एक सैचेट का दाम 57 रुपया है, 57 है। 10 सैचेट का आपको 570 रुपया पड़ेगा। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है, आपको किसी भी नज़दीकी मेडिकल पर मिल जाएगा। इसमें जो कंपोजिशन डाला गया है वो एक प्रोबायोटिक है जिसको बोलते हैं Lactobacillus rhamnosus gg, जो कि एक प्रोबायोटिक है। एक्चुअली क्या होता है, हमारे शरीर में, हमारे पेट में, डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत सारे प्रोबायोटिक होते हैं, अच्छे बैक्टीरिया होते हैं, अच्छे बैक्टीरिया होते हैं, लेकिन किन्हीं वजह से डायरिया या डिसेंट्री की वजह से वो अच्छे बैक्टीरिया जुलाब के रास्ते से या पायखाने के रास्ते से निकल जाते हैं, स्पेशली छोटे बच्चों में। तो यही कारण है कि अच्छे बैक्टीरिया जो होते हैं उनकी कमी को पूरा करने के लिए बाहर से हमको प्रोबायोटिक देते हैं, जो कि एक Vizylac GG भी हो सकता है। तो अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो इसका जो यूज है डायरिया में स्पेशली किया जाता है। डायरिया जो छोटे बच्चे होते हैं उनका पेट हमेशा चालू रहता है, तो उनको ये देते हैं कि ताकि उनमें अच्छी बैक्टीरिया आ जाए और उनका जो दस्त है, डायरिया है, वो रुक जाए।
उसके अलावा ट्रैवल डायरिया, कहीं जा रहे हैं कुछ खा लिए तो उसके वजह से भी छोटे बच्चों में होता है। सेम यूज बड़ों में भी है, सेम यूज छोटे में भी है। एक IBS की नामक बीमारी है जो पेट की बीमारी है, आंतों की बीमारी है, वहाँ पे भी इसका यूज किया जाता है। बड़ों का भी सेम यूज है, छोटों का भी सेम यूज है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो नॉर्मली वैसे ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं है, बट साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। अचानक पूरी बदन में खुजली होने लगती है, वोमिटिंग जैसा मन होता है और जो पेट है दर्द करने लगता है, गैस बनाने लगता है। ये सब साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं डोज का। तो जो सैचेट है दोस्तों, आप दिन में 2 बार छोटे बच्चे को दे सकते हो। पानी में घोल के आप उसको थोड़ा पानी ले, उसमें घोल दें और उसको पिला सकते हैं। नहीं तो आप उसको किसी जूस वूस में भी डाल के दे सकते हैं। तो दिन में आप सुबह या शाम देना है। ये इतना ज़्यादा यूजफुल है कि आपको 2 से 3 दिन में ही ठीक हो जाएगा। इसका जो डोज है, ड्यूरेशन है, वो 5 दिन तक एक बॉक्स लिखते हैं डॉक्टर, जो 5 दिन आपको देना रहता है। लेकिन 2 से 3 दिन में ही जो बच्चे की डायरिया है, दस्त है, वो ठीक हो जाती है। दोस्तों अगर बात करें इसके सेफ्टी के, तो जो सैचेट फॉर्म में है वो छोटे बच्चों के लिए होता है। तो आप इसका जो डोज है अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें तभी लें, अपने से बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि उसका जो बीमारी है कितनी गंभीर है, कितनी सीवियर है, उसके हिसाब से ही डॉक्टर उसका डोज देगा। बहुत ज़्यादा सीवियर है तो 2 से 3 बार भी दे सकता है, कम है तो 1 बार भी दे सकता है या किसी और भी medicine दे सकता है। तो यही कारण है कि आपको अपने से नहीं लेना है। अगर डोज ऊपर नीचे हो गया तो आपको बहुत सारे साइड इफेक्ट देखने को भी मिलते हैं। तो आप जब भी लें अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट कर लें। दोस्तों ये पूरी जानकारी थी Vizylac GG Sachet की। अगर आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। दोस्तों ये पूरी जानकारी थी Vizylac GG की। I hope मैं आपको समझा पाया हूं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूं अगली वीडियो में।